हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा IT main exam 2024 का जो रिजल्ट आया है उसके लिए रीचेकिंग के फॉर्म जो है वो कब से अप्लाई होंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि कौन कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें आप लोग रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और स्टूडेंट्स, यदि आप लोग फर्स्ट टाइम हमारी इस यूट्यूब चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि ITI से रिलेटेड सभी ऑफिशियल और यूजफुल अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुंच सकें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसा कि आप सभी को पता है 15 सितंबर 2024 को जो है ITI main exam 2024 का रिजल्ट आ चुका है। अब यहाँ पे रिजल्ट को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं, हताश हैं, निराश हैं। कई स्टूडेंट्स का रिजल्ट बहुत ही शानदार गया है, बट फिर भी कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका रिजल्ट जो है उनकी उम्मीद के मुताबिक नहीं मिल पाया। कई स्टूडेंट्स तो ऐसे भी हैं जो ट्रेड प्रैक्टिकल और जो सेशनल मार्क्स कॉलेज की ओर से मिलते हैं उनको लेकर भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको CBT exam में जो रिजल्ट उनका मिला है उसको लेकर वो खुश नहीं है। तो यहाँ पे जो है ऐसी कंडीशन में स्टूडेंट चाह रहे हैं कि उनका जो रिजल्ट है उसको Recheck किया जाए, फिर से जो है दोबारा जो है अपडेट किया जाए। तो यहाँ पे मैं आप सभी को बताना चाहूँगा यार, देख सबसे पहले तो जो चीज़ है वो ये है कि आपके जो ट्रेड प्रैक्टिकल और फॉर्मेटिव असेसमेंट वाले जो मार्क्स हैं इनमें किसी प्रकार के कोई बदलाव के चांसेस नहीं है। ठीक है, एक तो ट्रेड प्रैक्टिकल, इसमें जो मार्क्स आ गए वो आ गए, इसमें कोई चेंजेस होने के चांसेस नहीं है। उसके बाद में फॉर्मेटिव असेसमेंट जो है वो आपके कॉलेज की ओर से दिए जाते हैं, तो इसमें भी किसी प्रकार के कोई बदलाव के चांसेस नहीं है। इन दोनों ही मार्क्स के लिए आप लोग रीचेकिंग का जो फॉर्म है वो भी अप्लाई नहीं कर सकते। अब बात आती है CBT exam की। तो CBT exam में एक पोर्शन है ट्रेड थ्योरी का और एक पोर्शन है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स का। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको थ्योरी में जो मार्क्स मिले हैं उनसे परेशानी होगी, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स में जो मार्क्स मिले हैं उनके लिए परेशानी होगी। बट यहाँ पे देखिए गाइस, आपको इन दोनों में से किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है तो इसके लिए DGT की ओर से अभी तक देखिए, अभी लास्ट जो जितने भी CBT exam हुए हैं उन सभी एग्जाम में रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन दिया जाता था। कौन सा ऑप्शन दिया जाता था, ध्यान से सुनिए आप लोग, raise a Grievance. इसका मीन्स क्या होता है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। रेज ए ग्रीवेंस का मतलब होता है आपत्ति दर्ज कराना या शिकायत दर्ज कराना, या फिर आप रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हो तो आप चाह रहे हो कि आपका रिजल्ट जो है एक बार फिर से Recheck किया जाए, उसको थोड़ा सा जो है अपडेट किया जाए। एक तरीके से ये होता है रेज ए ग्रीवेंस का मतलब, ठीक है। तो रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन जो है वो सीबीटी एग्जाम के लिए डीजीटी की ओर से दिया जाता है। अब ऐसा नहीं कि किसी एक सब्जेक्ट के लिए आप raise a Grievance apply करोगे। raise a Grievance apply होगा तो पूरा का पूरा एक साथ जो है, आपको पता है सिंगल पेपर होता है, तो सिंगल पेपर होने की वजह से सीबीटी एग्जाम जो है पूरा एक साथ दोनों सब्जेक्ट के लिए लग जाएगा, ठीक है। हाँ, इस बार जैसे ही रिजल्ट आया है, अभी फिलहाल रेज ए ग्रीवेंस का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। लास्ट टाइम जब रिजल्ट आया था, रिजल्ट के साथ ही रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन अवेलेबल था। इस बार रेज ए ग्रीवेंस का कोई ऑप्शन है नहीं। अब ये चीज़ कंफर्म अभी है नहीं कि डीजीटी इस बार रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन देगा या फिर नहीं देगा। वैसे जो है डीजीटी को रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन देना चाहिए, क्योंकि ऐसा कोई बोर्ड एग्जाम नहीं है जिसमें रिवैल्यूएशन के ऑप्शन ना होते हो। सभी जितने भी बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, सभी एग्जाम्स में रिजल्ट को लेकर अगर स्टूडेंट्स हताश है, निराश है, खुश नहीं है, तो उनके पास में ये मौका होना चाहिए कि वो रिवेल अपने जो रिजल्ट है उसको करवा सके, रिवैल्यूएशन उसका करवा सके। तो इस बार भी जो है डीजीटी को ये ऑप्शन दिया जाना चाहिए ताकि स्टूडेंट्स जो है वो अपने जो रिजल्ट है उसके लिए रीचेकिंग, रिवैल्यूएशन जो है, रेज ए ग्रीवेंस जो है वो अप्लाई कर सके। तो फिलहाल देखिए अभी तक जो है रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन है नहीं। ट्रेड प्रैक्टिकल और जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है, सेशनल मार्क्स है, इनमें बदलाव के कोई चांसेस है नहीं। ये जितने आ चुके हैं अब उतने ही रहेंगे, ठीक है। चाहे आप फेल हो, चाहे आप पास हो, चाहे आपके मार्क्स कम हैं, अगर किसी प्रकार की कोई शिकायत है तो आप विश्वास कीजिए आपकी शिकायत को कोई नहीं सुनने वाला। जो मार्क्स आ चुके वो आ चुके, अब रिजल्ट जो है उसमें किसी प्रकार का कोई चेंजेस होने की संभावनाएं नहीं है। हाँ, जो सीबीटी एग्जाम है उसमें रेज ए ग्रीवेंस का ऑप्शन मिल सकता है। जैसे ही ऑप्शन आएगा इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी तक अपडेट पहुंचा दूंगा। फिलहाल स्टूडेंट्स इतना ही। ITI से रिलेटेड सभी यूजफुल अपडेट्स के लिए आप लोग जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।